कलर्स टीवी के most controversial show Bigg Boss 17 में जो है अब बाबू भैया को जो है आज bigg boss के हाथों जो है काफ़ी ज़्यादा लताड़ लगने वाली है, फटकार लगने वाली है, क्योंकि अब जो है वो bigg boss को ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा बाबू भैया जो है वो बायस्ड और वन साइडेड गेम और काफ़ी चीज़ें जो हैं वो बोल रहे हैं, कहीं ना कहीं लोगों को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो bigg boss के घर वाले हो या फिर आम जनता, ऑडियंस या फिर उनकी जो एक फ़ैन फॉलोइंग है उनको जो है कि एक साइडेड व्यू दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। क्योंकि आज जो प्रोमो सामने आया है उसके बाद तो ये क्लियरली समझ आ रहा है कि किस तरीके से जो है बाबू भैया हर चीज़ को तोड़ मरोड़ कर बोलते हैं कि अंकिता विक्की को बहुत ज़्यादा फेवर मिल रहा है, कहीं ना कहीं टीवी के चेहरों को बहुत ज़्यादा फेवर मिल रहा है, या फिर इनके लिए bigg boss जो है वो काफ़ी ज़्यादा बायस है, इनके कॉन्ट्रैक्ट्स अलग है, काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो खुलकर इस तरीके से बोलते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसके बाद जो है कहीं ना कहीं जो ऑडियंस होती है जब वो ये पर्सपेक्टिव सुनती है तो उसको बिलीव करने लग जाती है, क्योंकि जो चीज़ें हमें नज़र नहीं आती वो bigg boss के घर में हो रही होती है और जो उनके सदस्य जो उसमें रह रहे होते हैं वो ही शायद महसूस कर पाते हैं। तो जब कोई कंटेस्टेंट इस तरीके की चीज़ें बोलता है तो वो काफ़ी ज़्यादा हैवी इम्पैक्ट जो है वो शो पर करती है और फिर लोग जो है उस तरीके से जजमेंट जो है अपने लगाते हैं कि हाँ वाकई ऐसा हो सकता है कि शायद bigg boss जो है अंकिता को ज़्यादा फेवर करे, विक्की को ज़्यादा फेवर करे, नील ऐश्वर्या को ज़्यादा फेवर करे, या फिर कहीं ना कहीं उनके जो फेवरेट contestant है जो उन्हें लगता है कि भाई इनको जो है प्रायोरिटी बेसिस पे इंपॉर्टेंस देनी चाहिए, ऐसा लोग सोचने लगते हैं। तो अब जब बाबू भैया ने इस तरीके से इतना ओपनली ये सारी चीज़ों को बोला है तो bigg boss जो है वो कैसे शांत रहते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये उनके खिलाफ जाएगा। तो आज जो है bigg boss अब बाबू भैया को एक बड़ा सबक सिखाने वाले हैं, क्योंकि उन्होंने बोल दिया है कि जिस तरीके से तुम चीज़ें कर रहे हो अब जो है तुम मेरे निशाने पे हो और अब तुम्हें जिस तरीके से इस घर का जो है रवैया दिखाया जाएगा तो कहीं ना कहीं शायद आपको ये चीज़ समझ आ जाए कि जो bigg boss के घर में अब तक आप आपकी जर्नी काट रहे थे, गुजार रहे थे, वो अब तक आपको आसान लग रही थी, लेकिन अब नहीं होगी। जी हाँ, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, क्योंकि जिस तरीके से गेम जो है वो bigg boss का चलता है तो जब लोग कनेक्ट करते हैं अपने फैंस लोगों को, contestant को चूज़ करते हैं, जो सेलिब्रिटी होते हैं उन्हें पसंद करने लगते हैं, तो एक अपनी ही गेम जो है वो बाहर भी शुरू हो जाती है। तो इस तरीके के स्टेटमेंट्स आना उस पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है और कहीं ना कहीं शुरुआती दिनों से जो है अनुराग जो है वो इस तरीके की चीज़ें कह रहे हैं कि उनको ज़्यादा फेवर मिल रहा है, उनको इस तरीके से पोर्ट्रे किया जा रहा है, उनको ये सारी चीज़ें अवेलेबल करवाई जा रही हैं या फिर उनको एक अलग लाइट में दिखाया जा रहा है। और कहीं ना कहीं अगर मैं सोशल मीडिया कम्युनिटी की बात करूँ, मैं अगर डिजिटल कम्युनिटी की बात करूँ जो फिलहाल bigg boss के घर में है, सोशल मीडिया सेंसेशंस जो है वो उनको एक पर्सपेक्टिव दिखाना चाहते हैं कि इस तरीके से हमारे साथ ट्रीटमेंट हो रहा है, जो कहीं ना कहीं मुझे और ऑडियंस को है वो लग रहा है कि गलत है, क्योंकि ऐसा नहीं हो रहा है। जहां जितना शो जो लोग फॉलो कर रहे हैं, जैसा हर एक सदस्य घर का खेल खेलता है और जब लोग बाहर उन्हें पसंद करते हैं तो उस हिसाब से जो है कि उससे की फुटेजेस को दिखाया जाता है। लेकिन अगर आप घर में कुछ करेंगे ही नहीं और आप चाहेंगे कि आपको शो में जो है कि वो बढ़ चढ़ कर दिखाया जाए, तो which is next to impossible, क्योंकि अगर आप कुछ करोगे नहीं तो दिखोगे कैसे। और अगर मैं सेकंड हैंड अगर अंकिता की बात करूं, विक्की की बात करूं, ऐश्वर्या, नील, ईशा, अभिषेक, कई सारे और कलाकार जो हैं, मुनावर हो गया, मनारा हो गई, खानजादी हो गई, ये सारे कलाकार जो हैं जो bigg boss के अंदर खेल रहे हैं, जमकर गेम खेल रहे हैं, अपने आप को पूरी तरीके से बेहतर तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जब अनुराग इस तरीके का स्टेटमेंट पास करते हैं तो इस पर जो है एक अलग पूरी तरीके से इम्पैक्ट पड़ जाता है कि ये लोग कुछ नहीं कर रहे हैं, फिर भी इन्हें फुटेज दिखाई जा रही है, इनको इस लाइट में प्रेजेंट किया जा रहा है। तो अब bigg boss का फैसला क्या लगता है आपको कि क्या होगा कि अनुराग को किस तरीके से जो है bigg boss ये सबक सिखाएंगे कि जिस तरीके से वो एक एंगल को बनाने की कोशिश कर रहे हैं वो सरासर गलत है। हालांकि उन्होंने अभी तक फिलहाल ऐसा कुछ भी नहीं किया है, लेकिन बहुत जल्द जो है अनुराग को एक रास्ता कहीं ना कहीं bigg boss के घर में दिखाई देगा। तो आप सबकी क्या राय है कि जिस तरीके से अनुराग का गेम फिलहाल चल रहा है, क्या वो सही है? क्या वो जिस तरीके से सबकी एक इमेज दिखाने की कोशिश कर रहे हैं अपने बातों के ज़रिए या फिर कहीं ना कहीं अपने स्टेटमेंट्स के ज़रिए, या फिर उनको एक नेगेटिव लाइट में दिखाकर, उनकी बातें कर कर, उनके बैक बिचिंग कर कर, ना कि उनके मुंह पर बोलकर, ये सारी चीज़ें वो जो कर रहे हैं वो कितने हद तक सही है? और क्या लगता है आपको कि अनुराग को bigg boss कौन सी सज़ा देंगे? यह आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी ही खबरों के लिए हमारे चैनल saas bahu aur betiyaan को फॉलो करना ना भूलें।